चलिए एक और badi khabar से आपको रूबरू करवाते हैं। दरअसल आपको बता दें कि अहम खबर इस वक्त सामने आ रही है। पेंशन को लेकर भूपेंद्र हुड्डा ने सवाल उठाए हैं। पूर्व सी एम भूपेंद्र हुड्डा का बयान सामने आया है। पांच लाख लोगों को पेंशन काटी गई है, पांच लाख लोगों की पेंशन काटी गई है। पी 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 मतलब पेंशन काटो स्कीम, हमारी सरकार आने पर पी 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 हटाएंगे, हुड्डा की तरफ से कहा गया है। पी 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 मतलब पेंशन काटो स्कीम है, ये हुड्डा कहते हुए नजर आए हैं। पूर्व सी एम हुड्डा का यह बड़ा बयान इस वक्त निकलकर सामने आया है। पेंशन को लेकर सरकार पर तंज कसते हुए नजर आए हैं। पेंशन को लेकर भूपेंद्र हुड्डा ने सवाल उठाए हैं। पांच लाख लोगों की पेंशन काटी गई है, हुड्डा ने कहा है। पी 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 मतलब पेंशन काटो स्कीम है, भूपेंद्र हुड्डा कहते हुए नजर आए हैं। भारत जोड़ो को लेकर भी उन्होंने कहा है कि यात्रा अच्छी चल रही है, हरियाणा में बारह दिन रहेगी भारत जोड़ो यात्रा, इस बात की जानकारी भी भूपेंद्र हुड्डा ने दी है। जल्दी यात्रा का रूट फाइनल होगा, हुड्डा ने इस बात की जानकारी दी है। तो फिलहाल आपको बता दें कि पेंशन को लेकर भी भूपेंद्र हुड्डा ने सवाल उठाए हैं। चकबंदी एक्ट में बदलाव की जरूरत है, ये हुड्डा कहते हुए नजर आए हैं। सरकार को समाधान करना चाहिए। पी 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 मतलब पेंशन काटो स्कीम है, हुड्डा की तरफ से कहा गया है। थर्ड फ्रंट कुछ नहीं है, न इसकी गुंजाइश है, ये हुड्डा कहते हुए नजर आए हैं। तो फिलहाल आपको जानकारी दे रहे हैं, बड़ी खबर से आपको रूबरू करवा रहे हैं, जहां पर भूपेंद्र हुड्डा की तरफ से एक और बड़ी खबर आपको दे रहे हैं। हरियाणा में ड्रग्स के लिए सरकार जिम्मेदार है, हुड्डा की तरफ से कहा गया है। मंडियों में धान आना शुरू हो चुका है, भूपेंद्र सिंह हुड्डा कहते हुए नजर आए हैं। सरकार एक अक्टूबर से धान खरीदेगी, ये भी हुड्डा की तरफ से कहा गया है। धान का निर्यात बंद करना गलत है। तो कई बड़ी बातें हैं जिनका जिक्र भूपेंद्र सिंह हुड्डा करते हुए नजर आए हैं। हरियाणा में ड्रग्स के लिए सरकार जिम्मेदार है, भूपेंद्र हुड्डा की तरफ से कहा गया है। मंडियों में धान आना शुरू हो चुका है, भूपेंद्र हुड्डा कहते हुए नजर आए हैं। चलिए फिलहाल खबरों में बस इतना ही। बाकी अन्य खबरों के लिए आप बने रहिए India news Haryana के साथ। नमस्कार।